दोस्तो इस वीडियो में हम बात करेंगे क्या हो अगर ग्रेविटी खत्म हो जाए अगर अर्थे से ग्रेविटेशनल फोर्स खत्म हो जाए तो इस प्रित्वी पर सर्वाइब करने वाले सभी जीओ का क्या होगा तो चलिए दोस्तो वीडियो शुरू करते हैं तो दोस्तो आसमान में जितने भी स्टार्स हैं एस्टोनर्ट हैं उनकी अपनी खुद की ग्रेविटी होती है और ये ग्रेविटी डिपेंड करती है उनकी आपजेक्ट के मास पर और उनके बीच लगने वाले डिस्टेंस पर तो दोस्तो ऐसा कभी नहीं होगा कि ग्रेविटी खत्म हो जाएगी लेकिन अगर ग्रेविटी खत्म हो जाए तो क्या होगा ग्रेविटी के खत्म होते ही हम हवा में तैरेंगे नहीं बलकि प्रिथिवी से सीधे 1600 किलोमीटर जाकर आसमान में गिरेंगे जैसे मानू हमें कोई प्रिथिवी से उठागर आस्मान की और 1600 किलिमेटर तक कोई फेक दिया हो ऐसा इसलिए होगा क्योंकि धरती खुद अपने धरी पे 460 मीटर पर सेकेंट यानि कि 1600 किलिमेटर की स्पीड से 460 मीटर पर सेकेंट घूम रही है और इसी के कारण ही दिन और रात भी होते हैं दोस्तों जैसा कि हम बता दे अगर हम प्रिथिवी से उपर जाएंगे और तक तक हम उन्यूर्स में तैरते रहेंगे जब तक कि कोई दूसरा ग्रफ हमें अपनी तरफ अट्रेक्ट ना कर ले बात यही खत्म नहीं होती फ्रेंट जो हमारे चारो तरफ दिखाई दे रहा है वो सारा ग्रेवटी पही डिपेंड है और ग्रेवटी खत्म होते ही जितने भी धरती पर लीविंग थिंस है सारी आसमान में चले जाएंगे सभी बिल्डिंग्स कार और सभी मेटेरियल्स एर में फ्लो होते दिखेंगे और जो क्लाउड हम देखते हैं सब खत्म हो जाएगा जैसे मानो पूरा काला बादल छागया हो क्योंकि दोस्तों जो क्लाउड है वह भी एक तरसे ग्रेविटी पर ही रुका हुआ है और ग्रेविटी नव होने के कारण बारिज का होना हावा का चलना सब खत्म हो जाएगा जैसे मानो पहले कुछ था ही नहीं पूरा इनिवर्स एक जैसा ब्लेक हो जाएगा और दोस्तों जैसा की हम आपको बता दें विडाउट ऑक्सिजन का तो लिविंग्स रहना इंपॉसिबल है और विडाउट ग्रेविटी के गैसियस इलिमेंट का इस्टेवर रहना इंपॉसिबल है एक तरसे देखा जाए तो ग्रेविटी हमारे जीवन के लिए सबसे बड़ा रोल निभाती है तो दोस्तों ये जनकारी आपको जाएंकर कैसा लगा ऐसे एक ज्यान की बाते जाने के लिए हमारे चेनल को सब्सक्राइब कर वीडियो को लाइक पर दीजिएगा